राम राम। आज हम Vishnu Sahasranaam के श्लोक निन्यानवे का उच्चारण और हिंदी अर्थ देखेंगे। पहला चरण सुव व में अ मिक्स किया, अण के ऊपर आधा र, उस आधे र को व के साथ पढ़ना है, वर, ण में अ मिक्स करेंगे, सुवर्ण, बी के साथ आधा न बिंदु, र के साथ आधा क रख, शो षटकोण वाला है, शो भ्य, भ आधा य पूरी के साथ भ्य, य में अ मिक्स किया, य में अ की मात्रा इसलिए विसर्ग को पढ़ेंगे ह, रक्षोभ्यः। पहला चरण रिपीट, सुवर्ण बिंदु रक्षोभ्यः। दूसरा चरण स में अ मिक्स करेंगे, व के ऊपर आधा र सर्व, सर, व में अ मिक्स किया सर्व, वा गी की मात्रा बड़ी, लंबा खींचना है, गी के साथ आधा श, वागीश, व में अ मिक्स किया व, रे के साथ आधा श, वरेश, वर, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे, वर, र में अ की मात्रा इसलिए विसर्ग को पढ़ेंगे ह, वरेश वरह। दूसरा चरण रिपीट, सर्ववागीश सर्ववागीश्वरेश्वर। पहला और दूसरा चरण साथ में, सुवर्ण बिंदु रक्षोभ्यः सर्ववागीश्वरेश्वरः। दोनों श दूसरे चरण में आधे हैं, ये ध्यान रखना है। तीसरा चरण म, म में अ मिक्स करते हुए महा ह्री, ह्री का मतलब हुआ ह आधा और र पूरा, जैसे अपन प्र पढ़ते हैं वैसे ये र, ह्रदो, महाह्रदो। म, म में अ मिक्स किया महा, ग में अ मिक्स किया तो के ऊपर आधा र गर्तो, महागर्तो। तीसरा चरण रिपीट, महाहृदो महागर्तो। चौथा चरण म में अ मिक्स किया महा, भू की मात्रा बड़ी लंबा खींचेंगे भूतो, वापस म में अ मिक्स किया महा, निधि मात्रा दोनों छोटी लंबा नहीं खींचना, निधि ई की मात्रा इसलिए विसर्ग को पढ़ेंगे ही, महानिधि। चौथा चरण रिपीट, महाभूतो महानिधि। तीसरा और चौथा चरण साथ में, महाहृदो महागर्तो महाभूतो महानिधि। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, सुवर्ण बिंदु रक्षोभ्यः सर्ववागीश्वरेश्वरः महाहृदो महागर्तो महाभूतो महानिधि। तीसरे चरण में जो र है उसका मतलब होगा एच आर ए। वापस पूरे श्लोक का उच्चारण, सुवर्ण बिंदु रक्षोभ्यः सर्ववागीश्वरेश्वरः महाह्रदो महागर्तो महाभूतो महानिधि। श्लोक का अर्थ देखते हैं। सुवर्ण बिंदु, इसमें जो र है, र का आधा र बिंदु के बाद का विसर्ग हटने पर आया है और र में जो अ मिक्स किया वो आगे बनकर अक्षोभ्य शब्द बनेगा, ठीक है? तो सुवर्ण बिंदु यानी सुंदर अक्षर और बिंदु से युक्त औकार स्वरूप नाम ब्रह्म। आप जब ओम लिखते हैं तो उसमें अक्षर और बिंदु दोनों रहते हैं, तो सुंदर अक्षर और बिंदु से युक्त। आगे अक्षोभ्य, अभी बताया था र आधा बिंदु के बाद का विसर्ग हटने पर आया है और र में जो अ मिक्स किया था उससे शब्द बन जाएगा अक्षोभ्य। अक्षोभ्य यानी किसी के द्वारा भी शुभित न किए जा सकने वाले। सर्ववागेश्वरेश्वरः, समस्त वाणी पतियों के यानी ब्रह्मा आदि के भी स्वामी। महाह्रदो, महाह्रदो यानी ध्यान करने वाले जिसमें गोता लगाकर आनंद में मग्न होते हैं, ऐसे परमानंद के महान स्वरूप जिनका हम ध्यान करते हैं तो हम आनंद में मग्न होते हैं, वे स्वरूप। महागर्तो यानी माया रूप महान गर्त वाले, गर्त वैसे गड्ढे को कहा जाता है और हम जानते हैं कि जो माया में फंस जाता है वो इस जगत के आवागमन के चक्र में फंसा रहता है, इसलिए जो माया रूप महान गर्त वाले हैं, मतलब माया के द्वारा वो हम सभी को जब हम माया में फंस जाते हैं तो हम एक गड्ढे में फंस जाते हैं, इसलिए जो माया है वो भी किसका स्वरूप है? प्रभु का ही, भगवान का ही। महाभूतः, त्रिकाल में भी कभी नष्ट न होने वाले महाभूत स्वरूप। भूत यानी प्राणी होता है, तो जो प्राणियों में भी महान है, मतलब जिनका नाश नहीं होता है, वो महाभूत स्वरूप। महानिधि, निधि सबके महान निवास स्थान। यहाँ भगवान विष्णु के 800 नाम से 806 नाम पूरे होते हैं। पूरे श्लोक का अर्थ एक बार फिर से, सुंदर अक्षर और बिंदु से युक्त औकार स्वरूप नाम ब्रह्म, जिसके द्वारा भी, जिसके द्वारा, किसी के द्वारा भी शुभित न किए जा सकने वाले समस्त वाणीपतियों के यानी ब्रह्मा आदि के भी स्वामी। ध्यान करने वाले जिसमें गोता लगाकर आनंद में मग्न हो जाते हैं, ऐसे परमानंद के महान सरोवर, माया रूप महान गर्त वाले, त्रिकाल में भी कभी नष्ट न होने वाले महाभूत स्वरूप, सबके महान निवास स्थान, अविनाशी सहज सुखराशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।